Hello friends, colourful threads में आपका स्वागत है। बैग बनाने के लिए मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है। इसी साइज़ का मैंने लाइनिंग के लिए कपड़ा लिया है और साथ ही हमें फोम शीट चाहिए। ये पतली वाली फोम शीट है। सबसे नीचे हम लाइनिंग को रखेंगे, उसके बाद हमें इसके ऊपर फोम रखना है। सबसे ऊपर हम मेन फैब्रिक को रखेंगे और इसे क्विल्ट करेंगे। कपड़े को क्विल्ट करने के लिए मैंने लाइनिंग पे इस तरह से मार्क कर लिया है। आप जो भी डिज़ाइन बनाना चाहें उसे पहले ड्रॉ कर लें। मैंने सीधी लाइनें बनाकर कपड़े को क्विल्ट किया है। बस मशीन को लाइन के ऊपर सीधा सीधा चलाया है। हमें बैग में पॉकेट लगाना है, तो इसके लिए रेक्टेंगल पीस ले लीजिए और इसे एक तरफ से इस तरह से दो बार मोड़ दीजिए और सिलाई चला लीजिए। बैग के सेंटर पे हमें मार्क कर लेना है। सेंटर में मैं हल्का सा कट लगा दे रही हूँ। ये बैग के नीचे का पार्ट है। मैंने यहाँ एक ही पीस कपड़ा लिया, आप चाहे तो दोनों अलग अलग पीस ले सकते हैं। यहाँ भी हल्का कट लगा देंगे। अब हमें पॉकेट लगाना है, तो जो हमने सिलाई की है उस भाग को ऊपर रखेंगे और इसे नीचे से मोड़कर सिलाई चला देनी है। सिलाई लग गई है। अब हमें इसे बीच से भी एक सिलाई लगा लेनी है जिसे दो पॉकेट बन सके। अगर आपको तीन पॉकेट चाहिए तो आप तीन पॉकेट भी बना सकते हैं। बीच से सिलाई करने पे दो पॉकेट बन गए हैं। अब हमें साइड से नहीं सिलना है क्योंकि जब हम बैग को ज्वाइंट करेंगे तो पॉकेट अपने आप ज्वाइंट हो जाएगा। अब हम बैग के स्ट्रैप बनाएंगे।
स्ट्रैप के लिए मैंने बीच में सेम साइज का फोम काटा है। आप चाहे तो इसे बिना फोम के भी बना सकते हैं। फोम डालने से इसमें थोड़ी गोलाई आ जाती है। इस तरह से दोनों साइड से मोड़कर हमें एक साइड सिलाई चला लेनी है, दोनों साइड नहीं सिलना है। और फोम को हमें दोनों साइड 1-1 इंच कम रखना है। स्ट्रैप अटैच करने के लिए पहले सेंटर में मार्क कर लीजिए, उसके बाद जितनी दूरी पर आप चाहें उतनी दूरी पर मार्क करके स्ट्रैप को लगाना है। स्ट्रैप को अंदर की तरफ रखते हुए हम सिलाई कर लेंगे। दोनों साइड हमने हैंगर अटैच कर लिए हैं। अब हमें इसमें जिप अटैच करना है। तो बैक की सीधी साइड की तरफ हमें जिप की सीधी साइड को रखना है। इस तरह से जिप को बैक के ऊपर रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। जिप अटैच हो गई है। अब हम कपड़े को अंदर की तरफ दबाते हुए ऊपर से एक प्रेस स्टिच करेंगे, बैठने वाली सिलाई कर लेंगे। इसी तरह हमें जिप के दूसरे पार्ट को भी बैक के ऊपर रखकर सिलाई कर लेनी है। जिप अटैच करने के बाद हमने उस पर बैठने वाली सिलाई भी कर ली है। अब हमें दोनों साइड सिलाई करना है। सेंटर का ध्यान रखते हुए हमें इस तरह से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई कर लेंगे। हमने दोनों साइड सिलाई कर ली है, साथ में दोनों पॉकेट भी जुड़ गए हैं। जिप का जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम काट लेंगे। अब हम बैग का बेस बनाएंगे। मैं करीब 2.5-2.5 इंच पे दोनों साइड से मार्क कर रही हूँ। तो इस तरह से हमें 5 इंच का बेस मिलेगा। अगर आपको बेस कम चौड़ा चाहिए तो आप 2-2 इंच या 1.5-1.5 इंच पे मार्क करके इसको इसे कट कर लेना है। कट करने के बाद हमें दोनों पार्ट को एक साथ स्टिच करना है। इसके लिए हम इस तरह से थोड़ा सा खींचते हुए दोनों पार्ट को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। इसी तरह दूसरे साइड भी हमें करना है। बैग का बेस बन चुका है। अब इसे सीधा कर लेते हैं। बैग हमारा बिल्कुल तैयार है। इसके कोने अच्छी तरह से निकाल लेंगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.